आज Supreme Court में जम्मू कश्मीर में जो 4G इंटरनेट के रिस्टोरेशन को लेकर पीआईएल फाइल की गई थी, उसकी सुनवाई थी। जो Supreme Court का बेंच था justice N V Ramana, R Subhash Reddy, B R Gavai जिसमें शामिल थे, उन लोगों ने फाउंडेशन फॉर मीडिया प्रोफेशनल्स जिसे रिप्रेजेंट कर रही थी सीनियर एडवोकेट हुजैफा अहमदी, उनकी बात सुनी और साथ ही में आज के समय में जो सॉलिसिटर जनरल थे तुषार मेहता और अटॉर्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल जो कि सरकार को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उनसे ये कहा गया है कि वो संडे तक एफिडेविट फाइल करें, उस एफिडेविट में बताएं कि आखिर अभी तक जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट क्यों नहीं चलाया गया। ग्राउंड रिपोर्ट जो है जम्मू कश्मीर की वो दें कि क्या कारण है जिसकी वजह से 4G इंटरनेट चलाने में सरकार जो है सरकार को दिक्कत आ रही है। साथ ही में मैं ये भी बताऊं कि Supreme Court में जो भी प्रोसीडिंग्स हुई उसका व्याख्यान मैं आप तक करूं कि आप आ, मैं आपको बता दूं कि जो पीआईएल दायर की गई है फाउंडेशन फॉर मीडिया प्रोफेशनल्स ने जो फाइल की है, उसमें उन्होंने कहा है कि 4G इंटरनेट का जम्मू कश्मीर में ना होना आर्टिकल 14 जो कि right to equality before law है उसकी वायलेशन है, आर्टिकल 19 जो कि freedom of speech and expression की बात करता है उसकी वायलेशन है, article 21 right to protection of life and personal liberty उसको भी वायलेट करता है, और साथ ही में राइट आर्टिकल 21 ए यानी कि राइट टू कंपल्सरी एजुकेशन उसे भी वायलेट करता है। ये सभी फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन जो है जम्मू कश्मीर में तब से हो रही है जब से इंटरनेट रिस्ट्रिक्शंस जम्मू कश्मीर में शुरू हुई हैं। साथ ही में ये भी कहा सीनियर एडवोकेट हुजैफा अहमदी जो कि फाउंडेशन फॉर मीडिया प्रोफेशनल्स को रिप्रेजेंट कर रही थी Supreme Court में, उन्होंने ये भी कहा है कि इस समय तीन एस्पेक्ट्स पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहला हेल्थ, दूसरा एलिमेंट्स और तीसरा एजुकेशन। ये तीन एस्पेक्ट्स हैं जिसकी जिस जिस जिन एस्पेक्ट्स में सबसे ज़्यादा दिक्कतें लोगों को देखने को मिल रही हैं। साथ ही में ऑनलाइन क्लासेस जो हैं वो लोग अवेल नहीं कर पा रहे, स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस नहीं पढ़ पा रहे। उसके अलावा जो लोग हैं टेलीमेडिसिन का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, ऑनलाइन डॉक्टर्स को कंसल्ट नहीं कर पा रहे। और साथ ही में इसका जवाब देते हुए एडवोकेट जनरल के के वेणुगोपाल ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में अभी भी मिलिटेंसी है, इसलिए नेशनल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए अभी पॉसिबल नहीं है कि जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट शुरू किया जाए। उन्होंने वही इंसिडेंट कोट किया जो कि होम डिपार्टमेंट का जो ऑर्डर था जिसमें 2G इंटरनेट को एक्सटेंड किया गया था, उस ऑर्डर में भी जिस इंसिडेंट का मेंशन किया गया था कि सोपोर में जहां पर एक टेररिस्ट को मार दिया गया और उसके बाद उसके जनाजे में 500 लोग इकट्ठा हो गए। उन्होंने ये नहीं सोचा कि लॉकडाउन है, लॉकडाउन की वायलेशन करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में ना रखते हुए 500 लोग वहां पर इकट्ठा हो गए। तो उन्होंने यही कहा कि अभी तो 2G इंटरनेट चल रहा है और उसके बाद भी ऐसी चीजें देखने को सामने आ रही हैं, इसके चलते हम किस तरह से 4G इंटरनेट को जम्मू कश्मीर में रिस्टोर कर दें। इसका जवाब देते हुए जो है सीनियर एडवोकेट हुजैफा अहमदी ने ये कहा कि जहां पर नेशनल सिक्योरिटी का सवाल आता है वो भी मानते हैं कि इंटरनेट रिस्ट्रिक्शंस की अगर ज़रूरत है तो उन्हीं एरियाज में इंटरनेट रिस्ट्रिक्शन होनी चाहिए जिन एरियाज में इस तरह की कोई प्रॉब्लम है। पूरी स्टेट में मैं कहूँगी यूनियन टेरिटरी में, पूरी यूनियन टेरिटरी में 4G internet को नहीं शुरू करना ये किसी भी तरह से अकलमंदी नहीं है। साथ ही में जो Supreme Court है उन्होंने एक और पीआईएल भी सुनी, जो पीआईएल जो है private school association Jammu and Kashmir ने दायर की थी। उन्होंने private school association Jammu and Kashmir को रिप्रेजेंट कर रही थी एडवोकेट चारू अम्बानी और सोएब कुरैशी। उन्होंने पिटिशनर के बिहाफ पे वो Supreme Court में अपेयर हुए और उन्होंने ये कहा कि लगभग 27 लाख स्टूडेंट्स जो हैं वो इस वक्त परेशान हैं, वो इस वक्त एजुकेशन जो है एक्सेस नहीं कर पा रहे, वो इस वक्त पढ़ाई नहीं कर पा रहे क्योंकि लॉकडाउन है और साथ ही में 4G internet भी नहीं चल रहा। तो इन सारी बातों को सुनते हुए Supreme Court ने केंद्र सरकार से ये कहा है, Supreme Court ने जम्मू कश्मीर की सरकार से ये कहा है कि वो संडे को यानी कि 26 अप्रैल को एक डिटेल्ड एफिडेविट Supreme Court में फाइल करें, जिसमें हर एक रीजन बताएं, पूरी ग्राउंड सिचुएशन बताएं, कारण बताएं कि क्यों अभी तक 4G internet नहीं शुरू किया गया, ग्राउंड रिपोर्ट बताएं कि किन किन एरियाज में इस तरह की दिक्कतें, अगर टेररिज्म को लेकर दिक्कतें हैं, अगर लोग जो हैं वो इकट्ठा होते हैं उस तरह की दिक्कतें हैं, तो वो ग्राउंड सिचुएशन पे एक एक चीज़ की डिटेल्ड एफिडेविट जो है वो Supreme Court में फाइल करें। और साथ ही में ये कहा है कि अगली हेयरिंग जो होगी वो 27 अप्रैल को यानी कि मंडे को होगी। और आपको याद ही होगा कि जो पिछला ऑर्डर भी टू जी इंटरनेट की एक्सटेंशन को लेकर आया था, उस पर भी जो अगली तारीख है वो 27 तारीख की ही है कि 27 तारीख को जम्मू कश्मीर होम डिपार्टमेंट का नया ऑर्डर आना है कि क्या 4G internet Jammu Kashmir में चलेगा या नहीं चलेगा। अभी तक Supreme Court ने कोई भी जो है फैसला नहीं सुनाया है, अभी भी हेयरिंग ही चल रही है। और पहले भी और मैं कहूँगी अप्रैल 9 को जो है नोटिस इशू किया गया था जम्मू कश्मीर की सरकार को कि वो ईमेल में जो है रिस्पॉन्ड, ईमेल का जवाब दें और उन्हें बताएं कि 4G internet Jammu Kashmir में क्यों नहीं चल रहा। नोटिस इशू किया गया था, एक हफ्ते के अंदर उसका जवाब देना था। आज जब हेयरिंग हुई तो जो एडवोकेट जनरल हैं के के वेणुगोपाल, उन्होंने यही इंसिडेंट बताया कि जहां पर सोपोर में एक टेररिस्ट का एनकाउंटर हुआ था, वहां पर उस टेररिस्ट के फ्यूनरल में गांव के लगभग 500 लोग इकट्ठे हो गए। वहां पर उन्होंने लॉकडाउन की भी वायलेशन की, कुछ लोगों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की गई, लेकिन उन्होंने कहा कि ये सिचुएशन इस तरह की है कि इस समय में 4G internet Jammu Kashmir में नहीं चलाया जा सकता। साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि अब इंतज़ार करना है, दोबारा से इंतज़ार करना है। 26 तारीख को एफिडेविट फाइल होगी, 27 तारीख को जो है वो हियरिंग होगी Supreme Court में दोबारा से, और ये मालूम चलेगा कि जम्मू कश्मीर की सरकार क्या जवाब देती है और क्या कारण है और किन किन एरियाज में इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं। जम्मू को लेकर खास तौर पर ये देखने को, ये सोचने वाली बात है कि जम्मू को लेकर क्या जवाब दिया जाएगा, क्योंकि अगर इस तरह के इंसिडेंट सामने आ भी रहे हैं तो वो कश्मीर घाटी में सामने आ रहे हैं, जम्मू में इस तरह का कोई इंसिडेंट अभी तक देखने को नहीं मिला है। इसीलिए ये भी देखना होगा कि जम्मू को लेकर क्या कहा जाता है कि जम्मू में कब तक 4G internet शुरू कर, किया जाएगा और साथ ही कश्मीर की भी जहां तक बात करें, कश्मीर में भी कुछ एक एरियाज हो सकते हैं जहां पर इस तरह की प्रॉब्लम्स हो, बाकी एरियाज में भी फिर 4G internet क्यों बंद किया गया है, ये जवाब जम्मू कश्मीर की सरकार को देना पड़ेगा। साथ ही में मैं आपको ये भी बता दूं कि 27 तारीख को ही, क्योंकि 2G internet की जो एक्सटेंशन का ऑर्डर था वो भी, उसकी डेट भी खत्म होगी। दोबारा से जम्मू कश्मीर के होम डिपार्टमेंट को एक नया ऑर्डर निकालना है, क्योंकि पहले जब Supreme Court में जजमेंट दी थी तो उन्होंने यही कहा था कि इनडेफिनेटली इंटरनेट सस्पेंड नहीं किया जा सकता। इसी के चलते ये मामला शुरू हुआ था कि जम्मू कश्मीर का होम डिपार्टमेंट लगातार एक के बाद एक ऑर्डर्स निकालता है, कभी एक हफ्ते के लिए, कभी 11 दिन के लिए, कभी 12 दिन के लिए, और उस ऑर्डर में स्पेसिफाई करता है कि इतनी देर के लिए 2G internet extend कर दिया गया है, इतनी देर के लिए इंटरनेट रिस्ट्रिक्शंस चालू रहेंगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए अब देखना यह है कि क्या Supreme Court में हियरिंग से पहले ही जो ऑर्डर आता है उस ऑर्डर में 4G internet चला दिया जाता है या फिर अभी भी 2G internet को ही एक्सटेंड करने का जो है फैसला जम्मू कश्मीर की सरकार लेती है और Supreme Court में जवाब देती है कि क्यों पूरी यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू कश्मीर में अभी तक 4G internet restore नहीं किया गया है। साथ ही में ये भी देखना है कि अगर 2G internet को ही एक्सटेंड किया जाता है तो कितनी देर और, लगभग 9 महीने अब इंटरनेट रिस्ट्रिक्शंस को तो हो चुके हैं जम्मू कश्मीर में, अब देखना ये और कितनी देर तक जम्मू कश्मीर में 2G internet ही रहता है या अगर वो इंक्रीज करते हैं तो 3G internet रहता है, और कब तक हाई स्पीड 4G internet Jammu Kashmir में रिस्टोर नहीं किया जाता। ये भी हो सकता है कि जैसे पहले वाइट लिस्ट आई थी या उसके बाद आ, उसके बाद पोस्टपेड पर ही जो है इंटरनेट शुरू किया गया था, उस तरीके की भी रिस्ट्रिक्शन जो है वो जम्मू कश्मीर की सरकार लगा सकती है जम्मू कश्मीर के ऊपर, अगर वो 4G internet शुरू भी करती है। अगर 4G internet शुरू किया जाता है, हो सकता है कि वो सोशल मीडिया जो एप्लीकेशंस है, सोशल मीडिया नेटवर्क्स हैं, उन्हें ब्लॉक कर दिया जाए, पर उसमें भी दिक्कत यह है कि लोग VPN का इस्तेमाल करके जो भी साइट वो एक्सेस करना चाहते हैं वो एक्सेस कर ही लेते हैं। फिलहाल इस अपडेट से मुझे दीजिए इजाज़त। मैंने आपको बता दिया कि Supreme Court में पूरी हियरिंग में क्या कुछ हुआ, जो पिटिशनर हैं उन्होंने अपनी साइड में क्या कुछ कहा और जो स्टैंडिंग काउंसिल है उन्होंने जवाब देते हुए क्या कहा। अब इंतजार है 27 अप्रैल का।